हरिभाऊ किशनराव बागडे का जन्म कृषक परिवार में हुआ। वे आरंभ से ही जनसेवा के सरोकारों से जुड़े रहे। समाज सेवा, कृषि एवं डेयरी क्षेत्र में उनका गहन अध्ययन है और उन्होंने इस क्षेत्र में विकास के लिए निरंतर कार्य भी किया है। राज्यपाल महोदय की ग्रामीण विकास में गहरी रुचि है। उन्होंने कमजोर और पिछड़े वर्गों के कल्याण और महिला सशक्तिकरण के लिए निरंतर कार्य किया है। महाराष्ट्र में उनकी पहल पर सहकारिता आंदोलन को गति मिली। उन्होंने किसानों को दूध से संबंधित व्यापार शुरू करने के लिए प्रोत्साहित किया और दूध विपणन को निरंतर बढ़ावा दिया। गन्ना किसानों के लिए उन्होंने गन्ना कारखानों की स्थापना कर उन्हें उनकी फसल का उचित लाभ प्रदान किया। बागड़े का राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से बचपन से ही जुड़ाव रहा है। वे औरंगाबाद, छत्रपति संभाजीनगर और जालना जिलों में अकाल उन्मूलन के उद्देश्य से गठित आरएसएस समिति के कार्यकारी अध्यक्ष भी रहे। पत्रकारिता के अंतर्गत साप्ताहिक पत्रिका विवेक के प्रतिनिधि के रूप में भी उन्होंने कार्य किया है। पिछले 60 सालों से बागड़े राजनीति में निरंतर सक्रिय है। महाराष्ट्र के शीर्ष नेताओं, सहकारिता आंदोलन से निकटता से जुड़े रहने के लिए उन्होंने समय समय पर आमजन के लिए आवाज उठाई और उनके हितों के लिए कार्य किया। आपातकाल के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व किया और सत्याग्रह किया। 2004 में वे महाराष्ट्र भाजपा के उपाध्यक्ष बने और भाजपा के विशेष आमंत्रित सदस्य के रूप में राष्ट्रीय कार्यकारिणी समिति में रहे। बागड़े लगातार छह बार विधायक रहे। वर्ष उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ पचानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे छत्रपति संभाजीनगर पूर्व निर्वाचन क्षेत्र में और 2014 में औरंगाबाद जिले के फुलंब्री निर्वाचन क्षेत्र से महाराष्ट्र विधानसभा के सदस्य के रूप में चुने गए। 2019 से 2024 तक फुलंब्री विधानसभा क्षेत्र के विधायक रहे। उन्होंने रोजगार गारंटी योजना, सार्वजनिक खातों, सार्वजनिक उपक्रमों और विधायिका की विभिन्न संयुक्त समितियों पर काम किया है और विधायकी समितियों के सदस्य भी रहे हैं। 12 नवंबर 2014 को बागड़े महाराष्ट्र विधानसभा के निर्विरोध अध्यक्ष चुने गए। विधानसभा अध्यक्ष रहते हुए उन्होंने संसदीय कार्यप्रणाली और विधायी मर्यादा के लिए निरंतर कार्य किया है। हाल ही में त्यागपत्र देकर उन्होंने राज्यपाल पद पर कार्यभार संभाला है।